नमस्कार, स्वागत है आपका नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स में। और आज हम बात करने वाले हैं ipl के ऊपर, जो कि सबसे बड़ा इंडिया का त्यौहार माना जाता है, वो है ipl. तो आज हम बात करेंगे rcb पर, जो कि सबसे बड़ी टीम है, सबसे बड़े चेहरे हैं और सबसे बड़ा चेहरा है virat kohli. तो उसको लेकर हम बात कर रहे हैं। तीन मैच हुए हैं, तीन मैच में rcb को हार का सामना करना पड़ा है। तो सबसे पहले मैं आंकड़ों पर नज़र डाल लेता हूँ, उसके बारे बाद में टीम पे बात करेंगे। rcb ने तीन मैच खेले हैं, तीनों में हार का सामना करना पड़ा है और तीनों मैचों में virat kohli असफल रहे हैं। तो मेरे साथ हैं हमारे एडिटर एडमिन जी, तो इनसे हम बात करेंगे उसके बारे में। सर, rcb तीन मैच खेल चुकी है और तीनों मैच में हारों का सामना करना पड़ा है, तो उसके बारे में पहले मैं आपको आंकड़े पर नज़र बताता हूँ।
जी जी बिल्कुल।
पहला मैच उनका हुआ है चेन्नई के खिलाफ, जिसमें कि वो सत्तर पे ऑल आउट हो चुकी है और छः रन बना के virat kohli असफल रहे हैं।
हम्म। आउट हूँ। हम्म।
और दूसरा मैच हुआ है मुंबई के खिलाफ, जिसमें कि virat kohli ने थोड़ा दिखाया, उसमें भी हार का।
जी।
तीसरा मैच सबसे बड़ी हार हैदराबाद के खिलाफ, जिसमें कि सारे बल्लेबाज जो कि बड़े बड़े चेहरे हैं, सारे नाकाम रहे हैं और उसमें एक सौ अठारह रनों से हार मिली है rcb को। तो सर, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
हम्म। देखिए बिल्कुल शान, जिस तरह से आप बात कह रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि बड़ी टीम है, बड़े नाम हैं।
जी बिल्कुल सर।
virat kohli का आप जिक्र कर रहे हैं, दुनिया के सबसे बड़े बल्लेबाज हैं, बड़ा नाम है।
जी
लेकिन हाँ, यहाँ पर जिस तरह की आपने मुद्दा उठाया, मैं समझ पा रहा हूँ उस मुद्दे को, आपकी उम्मीदें ज़्यादा हैं और हो भी क्यों ना, हो भी क्यों ना, क्योंकि इतने बड़े नाम आपके पास, डिविलियर्स आपके पास है, हेटमायर आपके पास है, गेंदबाजी में तमाम सारे विकल्प आपके पास है और सबसे बड़ी बात virat kohli आपके पास है।
जी हम्म बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल सर।
लेकिन फिर भी ये नाम कोई चमक नहीं बिखेर पा रहे हैं, असफल साबित हो रहे हैं और ये एक बड़ी आ, मैं कहूँगा कि मुसीबत बनती जा रही है rcb के लिए कि अगले मैच में ये होगा, अगले मैच में ये होगा, और ये करते करते तीन मैच हार चुके हैं।
जी जी
अब क्योंकि ग्यारह मैचों के मैच बाकी बचे हैं, तो क्या आ, जो rcb है, क्या वो जो फॉर्म है वो वापस ला पाएगी? क्या जो नाम है, अब मैं तो यही कहूँगा ऊंची दुकान फीके पकवान जैसे साबित हो रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
और ये कहीं ना कहीं जो उनके फैंस हैं, जो चाहने वाले हैं, जो उनके प्रशंसक हैं, वो कहीं ना कहीं निराश हैं और virat kohli से खासकर निराश हैं, क्योंकि वो एक वन मैन आर्मी की तरह दिखाई देते हैं कि अगर virat kohli हैं तो वो मैच जिता लेंगे, लेकिन हाँ, यहाँ पर वो मैजिक चलता हुआ नजर नहीं आ रहा है, जो बहुत चिंता का सबब है rcb के लिए और उनके खासकर चाहने वालों के लिए।
सही बात है, सही बात है।
जी
जो कि rcb की बैटिंग बैटिंग लाइनअप देखें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जिसमें कि बड़े बड़े नाम हैं। बड़ा नाम ही शामिल हुआ वो था हेटमायर, सिमरन हेटमायर, जो कि कल ओपनिंग करने आए लेकिन वो बिल्कुल असफल रहे।
बिल्कुल।
और बड़े बड़े चेहरे देखें तो A B de Villiers, Moeen Ali, Shimron Hetmyer, जो कि सब असफल है। तो सर, आप इसमें बॉलिंग को जिम्मेदार ठहराएंगे हार का या फिर बैटिंग को?
हाँ देखिए, पहली बात तो हम देखेंगे कि ipl जो है वो एक बल्लेबाजों का गेम है और बल्लेबाज आपके पास virat kohli जैसा नाम है, आपने हेटमायर का नाम बताया, कल उन्होंने ओपन किया और जिस तरह डिविलियर्स की बात हम लोग क्या लगातार करते रहे हैं अभी तक कि डिविलियर्स क्या बल्लेबाज हैं, क्या फील्डर हैं, ज़बरदस्त प्रेजेंस उनकी नज़र आती है फील्ड के अंदर, लेकिन इस बार थोड़ा बुझे बुझे से नज़र आ रहे हैं।
जी जी
वो उनके अंदर का जो एक अग्रेशन अग्रेशन होता था वो नज़र नहीं आ रहा है और ये आ, हो सकता है कि चिंता का सबब rcb के लिए बन जाए और बनता हुआ नज़र भी कहीं ना कहीं आ ही रहा है, क्योंकि तीन मैच हारना कुछ छोटी मोटी बात नहीं rcb के लिए।
सही बात,
वहीं अगर उनके जो प्रतिद्वंदी टीम है, जो पहला मुकाबला खेले, आपने चेन्नई का जिक्र किया, तो धोनी की टीम देखिए ज़रा आप, हर मुकाबले को जीत रही है और बेहतर तरीके से जीत रही है, चाहे वो कप्तान खुद धोनी आकर खेल रहे हों या उनकी टीम के बाकी बल्लेबाज या गेंदबाज रन बना रहे हों।
सही बात,
लेकिन यहाँ पर देखिए तालमेल, शान, सबसे महत्वपूर्ण होता है कि गेंदबाजी और बैटिंग में तालमेल होना बहुत ज़रूरी है और यहाँ पर कहीं ना कहीं दोनों ही डिपार्टमेंट में विराट की सेना असफल नजर आ रही है, तो ये चिंता का सबब है।
सही बात है। जी बिल्कुल
अगर यहाँ से नहीं संभल पाती है विराट सेना तो मेरे ख्याल से आने वाले मैचेस और ज़्यादा मुश्किल हो सकते हैं।
बिल्कुल। जैसा कि हमने आप कल देखा कि उसमें हैदराबाद ओपनिंग करने आए और दोनों ने शतक किए, बहुत ही अच्छा खेले।
बिल्कुल।
तो हम भी उम्मीद कर रहे थे कि rcb बहुत अच्छा खेलेगी, लेकिन ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला कि हाँ जिसमें आ, आ, हैदराबाद दबाव में दिख रही है।
जी।
और मोहम्मद नबी बहुत बड़ा नाम है, और राशिद खान, जो कि मोहम्मद नबी ने बहुत ही अच्छी बॉलिंग की है, जो बड़े बड़े सितारे हैं उनको आउट किया, पवेलियन वापस भेजा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
जी, बिल्कुल, आपने राशिद का ज़िक्र किया, बिल्कुल चर्चाएँ होती हैं उनकी और देखिए अफ़गानिस्तान से तो आते हैं और वहाँ से कि क्रिकेट को किस तरह ज़िंदा किया उन्होंने, किस तरह से मजबूत किया, ये बहुत अ, दिलचस्प बात है।
बिल्कुल
लेकिन हाँ, अभी हैदराबाद की बात करें और आपने बड़ा दिलचस्प ज़िक्र छेड़ा है दोनों ओपनर्स का, कि शतक जिस तरह से वार्नर ने भी किया है और शतक करके उछल रहे हैं, क्योंकि अब बहुत समय तक क्रिकेट से बैन रहे हैं, तो वो आने का मज़ा लूट रहे हैं पूरा, मैं कहूँगा इस तरह जो क्रिकेट बची हुई थी उसे निकाल रहे हैं पूरी तरह से आके।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी
और अ, क्या मज़ा आता है शान जब आपके दो ओपन बल्लेबाज शतक करते हैं और तीन दो सौ प्लस स्कोर को लेकर जाते हैं और एक सौ अट्ठारह रन की आप बहुत बड़ी जीत हासिल करते हो।
जी बिल्कुल,
और मेरे ख्याल से हैदराबाद के तो अगर मैं कहूँ कि एक, अ, जो आंकड़े थे वो उतने बेहतर नहीं थे, लोग ब- सवाल उठा रहे थे कि क्या ये वही टीम है।
बहुत
भुवी केन विलियमसन को लेकर लगातार बातें हो रही है, जिस तरह से वो एक मैच में खेले फिर बाहर हो गए, कल फिर भुवी आए, फिर एक बार वही बात होने लगी कि ये टीम फिर हारेगी, लेकिन देखिए उन्होंने जिंदा दिली से जिसे क्रिकेट खेला है वो जता रहा है, दर्शा रहा है कि आने वाले दिनों में ये टीम और बेहतर प्रदर्शन कर सकती है।
सही बात है। जी बिल्कुल। हैदराबाद को देखे तो बेयरस्टो जो पहला सीजन खेल रहे हैं और तीसरा मैच में उन्होंने मात्र पचपन बॉलों में शतक मार दिया, तो बहुत ही बड़ी मतलब उपलब्धि है।
बिल्कुल। शतक बड़ी उपलब्धि है। बिल्कुल।
उसके बाद हम बात करें सर कि पिछले तीन सीजन से rcb सबसे बड़ा कारण रहा है वो है बॉलिंग।
हम्म। हम्म।
बॉलिंग में बिल्कुल भी प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है।
हम्म।
जहाँ की बैटिंग में चेज करने के मामले में rcb बहुत आगे रही है, अच्छा खासा स्कोर चेज किए हैं, अच्छा खासा स्कोर खड़े किए हैं, लेकिन जहाँ पे बॉलिंग सबसे बड़ी कमजोरी है उसको लेके मैं बता दूं आपको कि बड़े नाम नहीं है, जो बड़े पैसा खर्च कर रहे हैं rcb और बड़े बड़े प्लेयर्स उसमें हैं, लेकिन बॉलिंग बॉलिंग सबसे बड़ी कमजोरी रही है।
हम्म।
इस पर आपका क्या कहना है सर?
बिल्कुल, सिराज का मैं देख रहा था कि उभरते हुए गेंदबाज हैं, अच्छा कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं डरे हुए से, सहमे हुए से नजर आ रहे हैं, ओवर कॉन्फिडेंट कई बार नजर आते हैं। हालांकि पिछले मैच में देखा दो बड़े ज़बरदस्त कैच उन्होंने किए थे।
जी जी
तो ये चीज़ें हैं कि जिस तरह से आप एक टीम बनकर अगर खेलते हैं, टीम बनकर आप अगर मिलकर चलते हैं तो रिजल्ट ज़रूर सामने आते हैं। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं ये टीम मुझे बिखरी हुई से नजर आ रही है और इसमें virat kohli अगर कप्तान है शान, तो इनको लेकर चलना पड़ेगा, टीम को बांधना पड़ेगा।
जी बिल्कुल।
मैं धोनी का एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ कि एक बड़ा नाम इसीलिए बने कि उन्होंने लोगों को समेटा है, साथ में लेकर चले हैं। और आज भी अगर देखेंगे चेन्नई में वही रुतबा उनको नजर आता है।
जी
तो यानी कि टीम बनाने में आपको टाइम लगता है, वही रहना है, इतने समय से खेलते चले आ रहे हैं।
जी बिल्कुल।
आज भी सामने जब होते हैं तो रनों की भूख उनके अंदर वही नजर आती है, वही धोनी है, एक ज़माने से हम खेलते हुए देख रहे हैं, लेकिन आज भी उनके अंदर वही पैशन है, एक को दो करने के चक्कर में लगे रहते हैं, ज़बरदस्त फील्डिंग जो विकेट कीपिंग करते हैं वो नजर आती है।
जी जी
यानी कि बहुत जुनून है क्रिकेट को लेकर। और यही चीज़ अगर थोड़ा सा rcb अगर सीखे, और सीखने में कोई बुराई नहीं है मेरे ख्याल से, सीखना भी चाहिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
और आने वाले मैचेस में अगर इसका असर नजर नहीं आया तो इसका मतलब ये है कि rcb कहीं इस टूर्नामेंट की सबसे पिछड़ी टीम साबित ना हो जाए।
जी बिल्कुल। आ, अभी आ, आने वाले दिनों में वर्ल्ड कप स्टार्ट होने वाला है, तो उसको लेके एक मैं सवाल पूछना चाहूँगा सर आपसे कि virat kohli और रोहित शर्मा दोनों ही बड़ी बड़ी टीमों के कैप्टन हैं।
जी। जी जी। जी।
तो अभी रोहित शर्मा अपने मैच में प्रदर्शन अच्छा कर रहे हैं, अपनी टीम को जिता रहे हैं, वहीं virat kohli ना तो प्रदर्शन अच्छा कर पा रहे हैं ना टीम को जीत जिता जिला पा रहे हैं, तो इसका मतलब कुछ दबाव होगा वर्ल्ड कप को लेकर?
हाँ। हाँ, बिल्कुल सही बोला, बहुत ही बड़ा सवाल आपका है। दरअसल अ, देखिए, जब भी एक टीम हार कर अ, ब- ब- टूर्नामेंट से बाहर आती है तो प्रेशर तो होता है। और ये ये आपने बिल्कुल सही कहा। दरअसल आप ये कहना चाह रहे हैं, मुझे लगता है कि अगर चैंपियन बनती है मुंबई इंडियंस तो क्या एक अतिरिक्त प्रेशर नहीं आ जाएगा virat kohli के ऊपर?
जी जी
क्या वनडे की जो कप्तानी को लगातार ये पिछले साल भी इस तरह की मांगें उठी हैं कि क्यों ना विराट अ, की जगह रोहित शर्मा को वनडे का कप्तान बना दिया जाए, और क्यों ना हो।
जी जी
देखिए, बहुत अ, अनुभव भी उनके पास है, अच्छे बैटिंग उनके पास है, और जितने भी मौके मिले हैं रोहित शर्मा को आज तक उन्होंने सफलताएं दिलाई हैं कहीं ना कहीं इंडियन टीम को। तो ये एक बन जाता है इस तरह का माहौल कि भाई एक प्लेयर को लगातार हम इग्नोर क्यों कर रहे हैं, कब तक करेंगे।
जी
अगर virat kohli टेस्ट की कप्तानी कर सकते हैं तो क्या रोहित शर्मा को हम वनडे की कप्तानी दे सकते हैं? तो ये बहुत सारे सवाल हैं, हालांकि इनका कोई भी कोई मायने नहीं है, लेकिन हाँ, दर्शकों की के जहन में इस तरह की बातें उठती हैं, जो प्रशंसक है उनके जहन में बातें उठती हैं।
जी
और सबसे बड़ी बात, सोशल मीडिया बड़ा एक्टिव आजकल देखते हैं लोग, वहाँ पर अगर तमाम तरह के कमेंट करते हैं, तमाम तरह की अपनी बातें रखते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये दिलचस्प है कि अब लोग क्रिकेट को लेकर बहुत ज़्यादा न सिर्फ जागरूक हैं बल्कि अपनी प्रतिक्रिया भी सोशल मीडिया के जरिए भेजते हैं।
सही।
तो ये हो सकता है आने वाले दिनों में हम चेंजेस देखें, लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं दबाव में ज़रूर है virat kohli और उनकी टीम, क्योंकि जिससे virat kohli ने कहा है कि शर्मनाक हार है, इसको पचाना बहुत मुश्किल है, वाकई मुश्किल है, हमारे लिए मुश्किल है क्योंकि इतने बड़े नाम हैं।
जी। हम्म। जी बिल्कुल।
अगर इस तरह की आ, की हार अगर वो आ, का, का वो सामना करेंगे तो मेरे ख्याल से उनके लिए भी बहुत आ, बड़ी मुसीबत बन जाएगी आने वाले मैचेस में।
जी
कॉन्फिडेंट हो जाएगा और उसको बनाए रखना बहुत ज़रूरी है।
जी। अपने दर्शकों से हम भी हम यही कहेंगे कि आप फैन फॉलोइंग rcb बहुत बड़ी है, तो आपका इस बारे में क्या कहना है rcb को लेके कि उनकी बॉलिंग कमज़ोर है या बैटिंग कमज़ोर है? बिल्कुल कमेंट करके हमें बताइए और देखते रहिए next nine sports. Thank you.